जय हिंद दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि आप और आपका परिवार खुश होगा। तो आज हम मंडी का हिस्ट्री पार्ट तीन करेंगे। हमने पार्ट टू कर लिए हुए हैं, वहाँ पर हमने जो इम्पोर्टेंट चीज़ें थी उसको कर लिया हुआ है और अजबर सहन सेन की जो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड थी और साथ में जो मंडी के हिस्ट्री में उनका जो कंट्रीब्यूशन रहा है उसको हमने अच्छे से कर लिया है। आज हम पार्ट तीन को करेंगे और इसमें कुछ एक महत्वपूर्ण जो किंग हुए हैं मंडी के उनके बारे में डिस्कस किया जाएगा और इनका मंडी की हिस्ट्री में क्या कंट्रीब्यूशन रहा और साथ में इनके समय में कौन-कौन कंटेम्प्रेरी घटनाएँ हुई, मतलब किस हाँ, किस किस राजा के ऊपर इन इन लोगों ने अटैक किया या किन किन के साथ अपने जो है अच्छे संबंध बनाए, तो उसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो आगे चलते हैं। जो साहिब सेन है ये मंडी के एक प्रमुख राजा हुए हैं और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है इनके समय में, तो ये जो साह, साहिब सेन है, तो साहिब सेन ने क्या किया, सबसे पहले इसकी जो मैरिज हुई वो बिलासपुर की एक राजकुमारी थी उसके साथ हुई और उस राजकुमारी का नाम आपको यहाँ देखने को मिलता है, उस राजकुमारी का नाम था प्रकाश देवी। जैसे ही शादी होती है तो वो उसकी पत्नी क्या करती है कि उसको एक सलाह देती है और सलाह की क्या दी जाती है कि मैंने आपको बताया था द्रंग, द्रंग एक जगह है मंडी में और जब हमने धार वाला वीडियो किया था तो मैंने घुग्गड़ धार और वहाँ पर आपको एक छोटी सी जिसको हम टेल बोलते हैं, कहानी बोलते हैं, उसके माध्यम से बताया था कि घुग्गड़ का मतलब क्या होता है और साथ में घुग्गड़ धार के अंदर जो है द्रंग वाला रीजन देखने को मिलता है, Drang and Drang came under king of Sahib Sen. तो जैसे ही ये इसकी पत्नी कहती है कि आप क्या करो, द्रंग को अपने अधीन लाओ, क्योंकि उस वक़्त साहिब सेन के समय में द्रंग के ऊपर एक राणा का शासन हुआ करता था। मैंने आपको कई ढेर बार बताया हुआ है कि जो द्रंग वाला रीजन था वहाँ पर एकमात्र पहाड़ी नमक देखने को मिलता है। मैंने प्रीवियस टाइम में बता चुका हूँ, अब दोबारा से भी बता रहा हूँ। और साथ में हिमाचल प्रदेश की एकमात्र ऐसी खान है जहाँ पर आपको पहाड़ी नमक देखने को मिलता है। एक बात यह है, दूसरी बात क्या है कि ये द्रंग वाला रीजन किस वाली धार में पड़ता है, तो ये जो है घोघड़ धार। और ज़िले की बात करें तो ये ज़िला जो है ये मंडी ज़िले में वर्तमान में ये देखने को में देखने को मिलता है। नेक्स्ट वन इंपॉर्टेंट घटना जो है, यहाँ पर एक किंग का नाम दिया हुआ है, उस किंग का नाम है मदन सेन। मदन सेन जो था सुकेत का राजा था और ये जो राणा है, अर्लियर इट वाज, मतलब इससे पहले राणा से पहले ये मदन सेन के अधीन भी हुआ करता था। तो इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है यहाँ पर कि किस सुकेत के राजा ने द्रंग के ऊपर अपना अधिकार किया था, तो ये मदन सेन जो है ये सुकेत के मतलब राजा हुए हैं और इनका यहाँ पर अधिकार रहा। उसके बाद क्या होता है, जो मंडी का राणा है उसको क्या करता है, इस द्रंग वाले रीजन को अपने अधीन ले आता है। नेक्स्ट वन इंपॉर्टेंट क्या चीज़ है कि Rana of Lug was neglecting Kullu king Pratap Singh. काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको प्रताप सिंह को याद रखना है। He was contemporary of Sahib Sen, Sahib Sen का समकालीन था। और आपको मैंने ये भी बताया है कि जो सुकेत और कुल्लू वाला रीजन था वहाँ पर राणा ठाक-, ठाकुर और जो राजपूतों का राज हुआ करता था। तो एक राणा था लग का, लग एक रीजन है जो वर्तमान में आपको कुल्लू में देखने को मिलता है। तो राणा ऑफ लग क्या कर रहा था कि बार-बार प्रताप सिंह के ऊपर अटैक कर रहा था, उसकी अवहेलना कर रहा था, उसका जो ऑर्डर था या जो उसका, अ, अ, मतलब क्या बोलते हैं, राजा जो भी ऑर्डर करता था उसका पालन नहीं करता था। तो होता क्या है कि जो साहिब सेन है और साथ में ये जो प्रताप सेन है, ये दोनों मिलकर क्या करते हैं कि ये यूनाइट हो जाते हैं, इनके बीच एक संधि होती है और संधि में क्या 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 किया जाता है कि वो लग के ऊपर दोनों मिलकर क्या करेंगे, अटैक करेंगे। और अटैक करने के साथ साथ ही क्या किया जाएगा कि जब ये रीजन उनके अंडर आ जाएगा तो इक्वली पार्ट में क्या किया जाएगा, ये टू लिखा हुआ है दोस्तों, तो ये टू पार्ट में क्या हो जाएगा, इसको कन्वर्ट कर दिया जाएगा। जो टू पार्ट मीन्स दो भागों में इक्वली बांट दिया जाएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि जैसे ही लग वाला रीजन था, ये लग वाला रीजन है, ये लग वाला जो रीजन है ये उस वक्त दो भागों में बटा था और दो भागों में बंटने के साथ साथ ही एक था सिराज कुल्लू और दूसरा था सिराज मंडी। लग वाला रीजन इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि एक था सिराज कुल्लू, एक को बोलते थे सिराज मंडी। और क्या हुआ कि जो सिराज कुल्लू वाला पार्ट था वो प्रताप सिंह को दे दिया गया और साथ में जो सिराज मंडी का रीजन था वो साहब सेन को दे दिया गया। तो I hope यहाँ तक आपको समझ आया होगा कि क्या है साहिब सेन की जो शादी होती है बिलासपुर की रानी प्रकाश देवी से होती है और साथ में उसके कहने पर द्रंग के ऊपर आक्रमण करता है। द्रंग उस वक्त जो, जो द्रग वाला, द्रंग वाला रीजन है वो पहाड़ी नमक के लिए प्रसिद्ध है और ये घुघड़धार के अं-, अंतर्गत आता है। साथ में यहाँ पर उस वक्त राणा का राज हुआ करता था। राणा को हराता है साहिब सेन और उसके ऊपर उसका अधिकार हो जाता है। राणा से पहले वहाँ पर अधिकार जो हुआ करता था मदन सेन जो था सुकेत का राजा, उसका क्या होगा, हुआ करता था, अधिकार हुआ करता था। फिर क्या होता है, प्रताप जो सिंह है ये कुल्लू का राजा है, ये समकालीन है जो आपका साहिब सेन है। तो जो लग का राणा है वो उसका ऑर्डर नहीं मान रहा है, उसका जो आ, क्या बोलते हैं राज दरबार है उसमें इंटरप्रिटेशन बढ़ जाती है इस राणा की। तो ये जो प्रताप सिंह है जो क्या बोलते हैं मंडी का राजा साहिब सेन है उनसे मिलते हैं और इनके बीच एक बायलैटरल मीन्स कम्पैक्ट होता है, एक संधि होती है और इस संधि में ये कहा जाता है कि अगर लग वाले रीजन के ऊपर उनकी विजय हो जाती है तो इक्वली उसको डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो इसमें क्या होता है कि लग वाला रीजन भी टू पार्ट में बंटा हुआ है। एक को क्या बोलते हैं, सिराज कुल्लू बोलते हैं, दूसरे को सिराज मंडी बोलते हैं। और सिराज कुल्लू का पार्ट किसके अधीन चला जाता है, प्रताप सिंह के अधीन चला जाता है। और जो सिराज मंडी वाला रीजन है वो किसके अधीन आ जाता है, वो साहिब सेन के अधीन आ जाता है। तो सिराज कुल्लू में क्या क्या आता है उस वक्त, तो उस वक्त था भिकला ये एरिया है, पालम और त्रिलोकपुर और फतेहपुर वर पार्ट ऑफ इट। तो ये आपको याद रखना है, उस वक्त की बात कर रहे हैं। वर्तमान में भी ये उसी रीजन में देखने को मिलता है, पर अब सिर्फ कुल्लू ही उसे कहा कहा जाता है। ये कुल्लू की स्पेलिंग गलत लिखी हुई है दोस्तों, छोटी छोटी गलती करता हूँ, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। ये कुल्लू की स्पेलिंग है। और क्या इसमें क्या क्या रीजन आते हैं, बिकला, पालम, त्रिलोकपुर और साथ में फतेहपुर और पार्ट ऑफ इट. आगे जो सिराज मंडी में आता है, सिराज मंडी में सनौर आता है, बेदर आता है, इसके क्या है ये पार्ट है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि बीरकोट, बीरकोट एक जगह है, मदनपुर, जो पहले पार्ट हुआ करते थे, ये कुल्लू के पार्ट हुआ करते थे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वर्तमान में ये सारे के सारे पार्ट किसके हैं, मंडी डिस्ट्रिक्ट के हैं। तो तो इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर आपसे पूछा जाए वर्तमान बीरकोट ये अभी किले, अभी ये मंडी में क्या देखने को मिलते हैं आपको, फोर्ट देखने को मिलते हैं। बीरकोट, मदनपुर पहले कुल्लू का पार्ट हुआ करता था, पर अभी क्या है, अभी ये कहाँ पर देखने को मिलते हैं, अभी वर्तमान में ये आपको सारे के सारे जो पार्ट है वो किस जगह पर देखने को मिलते हैं, ये सारे के सारे पार्ट जो है मंडी डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलते हैं। आई होप आपको यहाँ तक समझ आ गया होगा। आगे चल सॉरी आगे चलते हैं। तो आगे जो है साहिब सेन एंड मुगल रूलर, तो यहाँ पर आप जो मुगल शास मतलब रूल हुआ और साथ में साहिब सेन है, उनकी जो कंटेम्प्रेरी घटनाएँ हुई है उसके बारे में बात करेंगे। तो he was contemporary of Humayun. आपको पता होगा कि जो हुमायूं है वो बाबर का पुत्र है, आपने अच्छे से इसके बारे में सुना होगा। ये मुगल काल का एक शासक शासक हुआ है। तो इसके टाइम में क्या है, साहिब सेन भी अस्तित्व में है, मीन्स वो भी उसी वक्त शासन कर रहा है। तो इसके समय में क्या होता है कि जो हुमायूं है, हुमायूं क्या करता है कि जो आप आपको मैं एक चीज़ यहाँ पर बताना चाहता हूँ, एक कनौज का युद्ध होता है, एक चौसा का युद्ध होता है, और जो चौसा का युद्ध में भी हुमायूं की हार होती है और कनौज के युद्ध में भी हार होती है। उसके बाद हुमायूं ईरान चला जाता है और ये जो दोनों युद्ध होते हैं ये शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच होते हैं। तो जो हुमायूं है ईरान चला गया हुआ है और ईरान के से वापसी होती है उसकी कब, पंद्रह सौ पचपन में इन है, ये इम लिख दिया है मैंने। तो 1555 में क्या होती है, उसकी वापसी होती है और वापसी होने के बाद क्या होता है, एक युद्ध होता है हुमायूं और सिकंदर सूर जो है, सूरवंश का राजा है, अंतिम राजा है ये सूर्यवंश का सिकंदर सूर। और इनके बीच क्या होती है, एक लड़ाई होती है जिसे क्या कहा जाता है, मीन्स लड़ाई होने के बाद आ, क्या होती है कि इसमें जो सिकंदर सूर है उसकी आ, हार होती है और हुमायूं क्या करता है, आ, इस जीत होती है उसकी, और दिल्ली की तरफ चला जाता हुआ वो क्या करता है, आगरा की तरफ चला जाता है। पर इसमें क्या होता है, जो सिकंदर सूर है, सिकंदर सूर क्या करता है कि जैसे उसकी हार होती है तो जो शिवालिक वाला रीजन है उसकी तरफ आ जाता है। कहाँ आ जाता है कि जो सिकंदर ये रीजन है, पंजाब वाला रीजन है, अभी मैं आगे पिक्चर भी दिखाऊंगा आपको, तो उस रीजन को छोड़कर ये पंजाब की तरफ आ जाता है। और होता क्या है कि पंजाब से फिर क्या करता, जो सॉरी पंजाब नहीं क्या बोलते, शिवालिक की तरफ आ जाता है। और फिर शिवालिक से क्या करता है, पंजाब के ऊपर चोरी छिपे अटैक करता है। पर जैसे ही हुमायूं को इस बात का पता चलता है तो अकबर और उसके साथ ये एंड लिखा हुआ है दोस्तों, एंड है ये, अकबर के साथ बहरम खान को भी क्या करता है, इस विद्रोह को सरफेस करने के लिए भेजता है, क्योंकि वो पंजाब में क्या करता है, दोबारा से अटैक करता है जो ये सिकंदर सूर है। तो अकबर क्या करता है, जैसे ही सरहिंद पहुंचता है, सरहिंद पंजाब में एक जगह है, अभी मैं आगे दिखाऊंगा कैसा वहाँ पर फोर्ट देखने को मिलता था और मुगल मुगलों के अधीन ये आ गया था। तो क्या करता है, अपने सोल्जर और आर्मी के साथ वहाँ पर पहुँचता है अकबर। और फिर क्या होता है कि अकबर क्या करता है, वहाँ पहुँचने के बाद जो कांगड़ा का, कांगड़ा के नज़दीक सुल्तानपुर रीजन पड़ता है, उससे कांगड़ा में एंट्री मारता है। एंट्री मारने के बाद क्या होता है कि जो एरिया मुगल काल के अधीन था वो तो था ही था, पर उस वक्त क्या होता है, डर के मारे जो आपकी मंडी, सुकेत और ब्यास वैली के अंदर अन्य जो रियासतें आती थी उस वक्त, वो क्या करती है, मुगल जो शासक है उसकी अधीनता स्वीकार कर लेती है। अब होता क्या है कि कालानौर एक जगह है, ये भी आपको पंजाब के आस पड़ोस में देख, देखने को मिलती है। वो पार्ट ऑफ नूरपुर, ये नूरपुर का पार्ट था। और साथ में जो ये सिकंदर सूरी है, ये क्या करता है, जब अकबर और बैरम खान अटैक करते हैं पंद्रह में, और क्या होता है, ये दोबारा से हार जाता है। और ये क्या करता है कि इस जगह को छोड़कर, जो ये सिकंदर वाली जगह है और साथ में कलानौर का वाला जो रीजन के ऊपर उसने अटैक किया था, उसको छोड़कर क्या करता है, मनकोट फोर्ट जो है उसमें ये शेल्टर लेता है। वर्तमान में मनकोट फोर्ट जो है कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट के नूरपुर जो तहसील है उसमें देखने को मिलता है।
उसके बाद क्या होता है कि वो यहाँ से भी क्या करता है, अटैक करता रहता है। क्या करता रहता है, अटैक करता रहता है। तो जो मुगल आर्मी है कम से कम छः माह माह तक उसके ऊपर नज़र रख लेती है। और अंत में क्या करता है, ये जो सिकंदर सूरी है, सिकंदर सूर जो है, ये क्या करता है कि सरेंडर कर देता है अपने आप को मुगलों के अधीन। और ये क्या होता है, मीन्स पूरा का पूरा जो रीजन है मुगलों के अधीन आ जाता है। ये सारी की सारी जो घटना है, एक घटना किसके समय में होती है, ये जो घटना होती है ये साहिब सेन के समय में होती है। आपको अच्छे से याद रखना है कि जो आपका क्या बोलते हैं, जो इस सरहिंद का युद्ध या सिकंदर जो ये सरहिंद सरहिंद का युद्ध है, ये पंद्रह सौ पचपन और छप्पन के बीच होता है। और साथ में जो किसके बीच होता है, तो सिकंदर सूरी जो सूर्यवंश का अंतिम शासक है, शेरशाह सूरी का मीन्स ये वंशज है। और उनके बीच जब युद्ध होता है उसमें हार इस किसकी होती है, सिकंदर सूरी की हार होती है। और वो शेल्टर कहाँ लेता है, मनकोट जो फोर्ट है वहाँ पर शेल्टर रहता है। वर्तमान में मनकोट कहाँ पर है, ये आपको नूरपुर में देखने को मिलता है। और पहले ये किसका पार्ट हुआ करता था, ये पंजाब का पार्ट हुआ करता था। डी और जैसे ही ये शासन व्यवस्था चलती है मुगलों की, उसके बाद शासन व्यवस्था हिमाचल प्रदेश के जो कुछ एक रियासतें बताई मैंने ऊपर, ब्यास वैली में जो थी, जैसे मंडी की और सुकेत, इनके ऊपर क्या करती है, जो मुगल राज है वो टैक्स इम्पोज करती है और मंडी से पाँच सौ रुपये रुपये का क्या किया जाता है, टैक्स लिया जाता है। तो आगे क्या है, it is said that Sahib Sen has no issue. तो ये भी माना जाता है कि साहिब सेन की कोई भी संतान नहीं, कोई औलाद नहीं थी। और होता क्या है, उसकी जो पत्नी है प्रकाश देवी, वो हुरंग देव, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हुरंग देव ना जो मतलब देव है, और उस हुरंग देव जो टेंपल है उसमें जाती है और क्या करती है कि वहाँ पर प्रे करती है। और इसको क्या क्या जा, कहा जाता है, इस मतलब जो हुरंग देव है इसे हुरंग नारायण भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों, हुरंग नारायण भी इसी को कहा जाता है। तो ये दोनों नाम एक ही है, हुरंग देव और साथ में हुरंग नारायण जो टेंपल है वो मंडी में देखने को मिलता है। वहाँ पर क्या करती है, प्रकाश देवी मन्नत मांगती है और मन्नत में क्या मांगा जाता है, मन्नत मांगी जाती है और मांगा क्या जाता है कि उन्हें एक सन चाहिए। और ये माना जाता है कि उसने प्रे की हुई है कि वो वो प्रॉमिस करती है, वचन देती है कि वो क्या करेगी, एक सिल्वर की जो मूर्ति होती है उसको टेंपल में चढ़ाएगी। और देवयोग की वजह से भी इनकी कृपा से ना जो होता है उनको एक पुत्र होता है, उस पुत्र का नाम क्या रखा जाता है, नारायण सेन रखा जाता है। तो आपको आई होप यहाँ तक अच्छे से समझाया होगा। तो आगे चलते हैं।
आगे क्या होता है, नारायण सेन का शासन जो शुरू होता है पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी से शुरू होता है और जैसे ही उस, उस उसका बर्थ होता है तो उसका जो हेल्थ है वो अच्छा नहीं रहता है। साथ में ही क्या होता है कि एक सिद्ध उसके शासन मतलब शासन काल में मंडी में आता है और उस शिष्य जो सिद्ध का नाम है मीन साधु, उसका नाम है चुन्नी मुनि। तो इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो चुन्नी मुन्नी है उसका संबंध किस ज़िले से जोड़ा जाता है, तो ये चुन्नी मुन्नी जो है मंडी से है। मुन्नी बदनाम हुई, आप उस से इसको याद रख सकते हैं। तो चुन्नी मुन्नी जो है वहाँ पर आता है और एक ट्रीटमेंट देता है, मीन्स उसका इलाज करता है और इलाज करने के बाद क्या हो जाता है, नारायण सेन क्या हो जाता है, ठीक हो जाता है। आ, साथ में क्या करता है कि इन नेम ऑफ हिम वो एक टेंपल का निर्माण करता है। छोटी मोटी गलती है दोस्तों, मतलब माफ, माफ़ी चाहता हूँ इसके लिए। तो ये जो टे, एक टेंपल का नाम, मतलब टेंपल का कंस्ट्रक्शन करता है और उस टेंपल का नाम क्या, जो नाम रखता है वो हुरंग नारायण टेंपल नाम रखता है। और उसके लिए क्या करते हैं, उस, उसको चलाने के लिए ये क्या करता है, लोगों के ऊपर टैक्स भी इम्पोज करता है। साथ में वो क्या करता है कि बल्लभ और साथ में जो लहारू रीजन है, in the Mandi earlier it was under the Suket king Uday Sen. तो ये पहले किसके अधीन हुआ करते थे, तो सुकेत का एक राजा हुआ है जिसका नाम हमें उदय सेन देखने को मिलता है। तो उसके समय में क्या होता है कि ये जो उदय सेन है ये क्या करता, इसके समय में ये जो बल्लभ और लोहरू वाला रीजन है ये सुकेत के अधीन था, पर जो नारायण सेन क्या करता है वहाँ से लेकर इसे अपने साम्राज्य में मिला लेता है। Narayan Sen defeated him and got victory. तो बोलने का मतलब है जो बल्लभ और साथ में लाहर, लाहरू का रीजन जो था इसको कहाँ पर मतलब मिलाया जाता है, ये मंडी में मिलाया जाता है। किसके द्वारा, तो आपका जो नारायण सेन है उसके द्वारा मिलाया जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि उसने एक फोर्ट बनाया था जिसका नाम था नारायण फोर्ट। तो ये भी आपको याद रखना है कि नारायण फोर्ट का निर्माण किसने करवाया था, तो वो व्यक्ति कौन था, नारायण सेन था। इसको अच्छे से याद रखना है। नेक्स्ट वन जो है आपको यस्ट जो यस्टरडे के क्वेश्चन है ये भी तो मतलब यस्टरडे का जो क्वेश्चन आंसर है वो देखने हैं। Which house of parliament is called lower house, तो कौन सा जो आ, संसद का हाउस है या सदन है जिसे निम्न सदन कहा जाता है, तो ये जो है ये आपका जो दोस्तों है वो लोकसभा है। तो लोकसभा क्या है, निम्न सदन माना जाता है, इसे लोकप्रिय सदन भी कहते हैं और ये भंग भी किया जा सकता है। और अगर आपको इसका मेंबर बनना है तो आपकी उम्र 25 वर्ष होनी चाहिए। नेक्स्ट वन क्वेश्चन है, Which house of parliament is permanent, तो ये जो होता है सेकेंड हाउस भी बोलते हैं इसको या अपर हाउस भी बोलते हैं। और ये जो होता है ये राज्यसभा होता है। ये कौन सा होता है? ये राज्यसभा होता है। नेक्स्ट वन इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो क्वेश्चन है, which is southern most point of India. तो दोस्तों ये इंदिरा पॉइंट है, ये जो है इंदिरा पॉइंट है और ये आपको हिंद महासागर में देखने को मिलता है। कहाँ देखने को मिलता है? हिंद महासागर में देखने को मिलता है। Which tissue in plant transport water from the roots to shoot, कौन सा ऊतक प्लांट में पानी को जड़ से अन्य भागों तक पहुंचाता है? तो ये जो है ये जाइलम होता है। तो आपको अच्छे से याद रखना है, आगे मैं इसकी पिक्चर भी दिखाऊंगा। जाइलम जो टिश्यू होता है वो क्या करता है, जो आपका रूट होता है वहाँ से जो पानी और लवण होते हैं उनको डिफरेंट डिफरेंट पार्ट तक पहुंचाता है। How many layer are atmosphere name it. तो हमारे एटमॉस्फेयर में छः लेयरें होती है। आगे मैं आपको एक पिक्चर के माध्यम से ये छः की छः लेयरें दिखाऊंगा और वो आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। तो ये नेम it, name भी आप आगे मैं बताऊंगा आपको। आगे चलते हैं। तो ये दोस्तों कुछ एक पिक्चर है, आप देख सकते हैं। लोकसभा क्या होता है, लोअर हाउस ऑफ पार्लियामेंट होता है, ये आपको मैंने बता दिया है। कुछ इस तरह ये छायाचित्र है। नेक्स्ट वन है अपर एंड अपर हाउस और परमानेंट हाउस जो होता है पार्लियामेंट का, वो राज्यसभा होता है, उसके, उसका कुछ छायाचित्र इस तरह है। नेक्स्ट वन जो है फाइव लेयर होती है हमारे एटमॉस्फेयर में। तो इस ये troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere, exosphere, इसको हिंदी में बोलते हैं क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल और बहिर्मंडल। तो यहाँ पर कुछ एक इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं दोस्तों, जैसे जो आपकी ट्रोपोस्फेयर है उसमें क्या होता है, वहाँ वहाँ पर आपको ये जो डायग्राम दिखाया हुआ है, इस डायग्राम की हेल्प से आप देख सकते हैं कि यहाँ पर क्या होती है, बारिश होती है और साथ में यहीं पर बादल बनते हैं, यहीं पर मौसम की जितनी भी गतिविधियां हैं वो देखने को मिलती है। नेक्स्ट वन जो आपका समताप मंडल है वहाँ पर आपको एयरक्राफ्ट उड़ते हुए दिखाई देते हैं और यहाँ यहाँ पर क्या होता है कि आपको मतलब धूल के कण नहीं दिखाई देते हैं, इसमें बादल भी नहीं बनते हैं। नेक्स्ट वन जो है मध्य मंडल या जिसको मेजोस्फीयर बोलते हैं, यहाँ पर आपको जो ये मेटेरॉइड है ये टकरा टकराते हुए देखते हैं, दिखते हैं, या इसको उल्कापिंड बोलते हैं हिंदी में, या टूटता हुआ ता, तारा भी बोलते हैं बोलते हैं। और ये किसकी वजह से होता है? ये घर्षण की वजह से होता है। नेक्स्ट वन जो है आयन मंडल, या इसको थर्मोस्फीयर बोलते हैं। और इसमें क्या होता है, आपको स्पेस क्राफ्ट देखने को मिलते हैं। इसमें स्पेस क्राफ्ट क्या करते हैं देखने को मिलते हैं। अरोरा जो एक प्रकार का तारा माना जाता है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट वन जो है बहिर्मंडल जो होती है उसमें क्या देखने को मिलता है, उसमें क्या होते हैं सैटेलाइट वहाँ पर छोड़े जाते हैं या वहाँ पर स्थापित किए जाते हैं। तो आपसे यहाँ से ढेर सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये आपको अच्छे से याद रखना है। I hope कि आपको ये बात पता चल गई होगी कि आपको यहाँ से क्या क्या याद रखना है। पहले तो इसकी सीक्वेंस याद रखनी है, दूसरी बात किस मंडल में कौन सी घटना होती है ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो ये यहाँ से यही आपको याद रखना है। नेक्स्ट वन है जाइलम जो होता है डेड टिश्यू होता है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है जाइलम के बारे में, ये इस, इसके ऊपर छोटे-छोटे रिंग्स होते हैं जिसकी वजह से क्या किया जाता है, आपको यहाँ मैं दिखाना चाहूँगा। जो ये छोटे-छोटे रिंग होते हैं इसकी वजह से इसको गिनकर ही जो प्लांट होता है उसकी उम्र का पता लगाया जाता है। और दूसरी बात क्या होती है, जब ये पानी को यहाँ से एच टू ओ जो होता है उसको जब ये लेके जाता है ऊपर तो ये वन साइडेड होता है, वन साइड ही ये मूवमेंट कर सकता है, या ऐसे बोल सके कि ये वन वे है, वापस नहीं आ सकता है नीचे की तरफ। ये सिर्फ क्या करता है, नीचे से पानी और जो आपके मिनरल होते हैं, लवण होता है, उसको लेकर ऊपर जाता है। तो ये आपको अच्छे से याद रखना। और साथ में क्या होता है, ये डेड टिश्यू होता है। नेक्स्ट वन इंपॉर्टेंट चीज़ थी कि जो दक्षिण भारत का दक्षिणतम बिंदु है वो कौन सा है, तो आप देख सकते हैं ये जो है इंदिरा पॉइंट है, श्रीलंका से कुछ दूरी पर है ये। और साथ में ये बे ऑफ बंगाल है, ये आपको जियोग्राफिकली लोकेशन अच्छे से याद रखनी है। और लक्का द्वीप जिसको मतलब लक्षद्वीप भी बोलते हैं, ये इसका पुराना नाम है। और इंदिरा पॉइंट जो है आपको ये इसकी जो लोकेशन देखने को मिलती है ये है four degree, four six, approximately six degree मान के चलो, ठीक है। तो लक्का द्वीप किसका पुराना नाम है, किस द्वीप का पुराना नाम है, ये अच्छे से याद रखना है। बेंगलुरु जो है यहाँ पर आपको अच्छे से याद रखना है कि इसे सिलिकॉन सिटी बोलते हैं, मैक्सिमम जो मतलब इसे आईटी हब भी बोलते हैं, तो ये अच्छे से याद रखना है। इंदिरा पॉइंट हिंद महासागर जिसको इंडियन ओशन बोलते हैं उस वाले रीजन में देखने को मिलता है। नेक्स्ट वन है सरहिंद टाउन इन पंजाब। ये सरहिंद का जो फोर्ट है ये भी आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, पंजाब में है, जहाँ पर क्या हुआ था आपको मैंने बताया कि जो आपका सरहिंद का युद्ध हुआ था सिकंदर सूरी या सिकंदर सूर और साथ में जो हुमायूं था उसके बीच में हुआ था, तो ये इस रीजन में देखने को मिलता है। ये वाला रीजन जो है काफ़ी प्रसिद्ध है। सरहिंद का टाउन कहाँ पर है, ये पंजाब में है और यहाँ पर फोर्ट भी है। और पहले ये क्या था, सूरवंश के अधीन हुआ करता था, पर जैसे ही हुमायूं आता है और वो अटैक करता है सिकंदर सूर के ऊपर, तो ये जो पूरा का पूरा टाउन है किसके अधीन आ जाता है, या पूरा का पूरा जो फोर्ट है वो किसके अधीन आ जाता है, मुगलों के अधीन आ जाता है। तो आपको इस अच्छे से याद रखना है। सरहिंद का युद्ध किस और किसके बीच में हुआ ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, कब हुआ ये भी इंपॉर्टेंट है, और मतलब दोबारा से हुमायूं ने अपना शासन व्यवस्था कब स्थापित की, तो ये भी इंपॉर्टेंट है कि जो 1555 के आसपास में उसने दोबारा से शासन व्यवस्था सेटअप की थी। और कहाँ से वापस आया था, वो आ, आपका ईरान से आया था। ये किसके समकालीन की घटना है, ये साहिब सेन के काल की घटना है, ये आपको अच्छे से याद रखना है। ये आप देख सकते हैं छायाचित्र जो है इस तरह का देखने को मिलता है। आगे हुरंग नारायण टेम्पल एट चुहार, तो ये हुरंग नारायण टेम्पल जो आपका नारायण सेन ने बनाया, जो साहिब सेन की क्या है मतलब संतान है, और जो प्रकाश देवी ने इसको क्या किया है, हुरंग जो देव था या हुरंग नारायण जो टेम्पल था उसमें जाकर क्या की, प्रार्थना की, और ये उसके बाद उसने क्या किया, इस मंदिर को अच्छे से बनाया। तो ये आप अच्छे से देख सकते हैं कि हुरंग नारायण टेम्पल कहाँ पर है, ये आपको मंडी में देखने को मिलता है। और ये माना जाता है कि जो हुरंग देव है ये धूम्रपान का निषेध के निषेध करता है, मीन्स इसको धूम्रपान करना पसंद नहीं है। तो आपसे ऐसे करके भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि हिमाचल प्रदेश के किस देवता को धूम्रपान निषेध के प्रति मतलब निषेध को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता है, कौन सा देवता है जो धूम्रपान निषेध के पक्ष में है, तो ये कौन सा है, हुरंग जो नारायण देव है वो ऐसा देव है। नेक्स्ट वन जो है आज के जो क्वेश्चन है, who is government head in state, राज्य में सरकार का मुखिया कौन होता है। तो नेक्स्ट वन क्वेश्चन है, on which day national voter day is celebrated, तो वोटर डे कब मनाया जाता है। Which is highest peak in the southern India, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, हाईएस्ट पीक कौन सी है। Under which summit I M F, आपने I am F की फुल फॉर्म बतानी है और किस समिट के, किस अधिवेशन के अधीन ये ये बना था। नेक्स्ट वन क्वेश्चन है, who is permanent representative of India in UN, तो आपने बताना है यूएन में इंडिया का जो स्थायी प्रतिनिधि है वो कौन है, उसका नाम बताना है। साथ में आपने क्या करना है कि जो आपका 24 अक्टूबर है उसको याद रखना है, ये you UN day जो होता है उसके मतलब यूएन डे के रूप में इसको मनाया जाता है।
आगे जय हिंद कहना चाहूँगा और आई होप कि आपको समझ आया होगा। अगर कुछ छोटी मोटी गलती गलतियाँ हुई हो तो माफ़ी चाहता हूँ उसके लिए। धन्यवाद, जय हिंद। अपना ध्यान रखिए और अपने परिवार का ध्यान रखिए। धन्यवाद।